नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही जबरदस्त वीडियो लेकर आए हैं। चलते फिरते उठते बैठते बस बोले ये शब्द, गरीबी क्या है आप भूल जाएंगे। कभी नहीं आएगी आपके घर में गरीबी। धन धान्य के भंडार लगेंगे और सुख संपत्ति आपके चरणों में लौटेगी। जी हां दोस्तों, इस उपाय को एक नियम बना लें और जब भी आपको समय लगे आप इस उपाय को यानी कि इस नियम को, इस शब्द को बोलते रहें। आपके घर में धन का ढेर लग जाएगा, पूरे घर का वातावरण ही पॉजिटिव हो जाएगा। दोस्तों, जब गुरु ग्रह कमजोर होते हैं तो व्यक्ति की जिंदगी में तमाम अवगुणों का आवागमन हो जाता है। चोर, कपट, धोखा, चरित्रहीन काम, ज्ञान की कमी उस इंसान को जानवर बना देती है। दोस्तों, क्योंकि जानवर ही ऐसे होते हैं जो केवल इतना ही जानते हैं कहां से भोजन मिलेगा, कहां सोना है और कैसे अपनी रक्षा करनी है। दोस्तों, ज्ञान बहुत महत्वपूर्ण है। ज्ञान ही इंसान को इंसान बनाता है। ज्ञान है तभी एक इंसान साधारण इंसान से उठकर देवता तुल्य भी हो जाता है और अंत में मोक्ष को जाता है। इसीलिए ज्ञान बहुत महत्वपूर्ण है। जहां से भी मिले ज्ञान अवश्य लेना चाहिए। दोस्तों, जिंदगी में धनवान बनने के लिए मैं अनेकों उपाय अपने इस चैनल पर वीडियोज के माध्यम से बता चुका हूं। आज फिर एक वीडियो के माध्यम से एक और उपाय बताने जा रहा हूं। कृपया करके इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। और हां, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले से सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। साथ ही अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव, जय बजरंग बली लिखना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि भगवान का नाम जो व्यक्ति लिखता है, बोलता है, स्मरण करता है, वह अन्य व्यक्तियों को करवाता है, वह अखंड पुण्य का भागी होता है। तो ये कार्य आपको अवश्य करना चाहिए ताकि आपके जीवन में अखंड पुण्य का भागी आप बने और आपके जीवन में सदैव ही प्रकाशमय रहे। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको सुबह स्नान आदि करने के बाद, अच्छी तरह से स्वच्छ हो जाने के बाद आपको एक आटे का लोआ लेना है, यानी कि आटे का एक पेड़ा लेना है और उसके बाद आपको उसे थोड़ा-थोड़ा तवे पर सेक लेना है। बस थोड़ा ही सेकना है आपको, बस नाम हो जाए कि हमने इसे सेका है, अन्यथा इसे सेकना नहीं है। आपको इसके अंदर एक गड्ढा करके थोड़ी सी चने की दाल आपको उसको उसके अंदर डाल देनी है और पेड़े को बंद कर देना है। उसके बाद अपने पूजा स्थल पर चले जाएं, यानी अपने घर के मंदिर है, जो घर में ही मंदिर है, वहां पर आप जाएं और इस पेड़े को भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के सामने रख करके इसके ऊपर 3 टीके हल्दी से लगा दीजिए, यानी 3 बिंदियां इसके ऊपर रख दीजिए। उसके बाद आपको एक शुद्ध देसी घी का दीपक प्रज्वलित करना है और ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः, ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः। इस मंत्र का आपको जाप करना है, कम से कम एक माला जाप करना है और साथ ही तीन अगरबत्ती भी आपको लगा देनी है। जाप पूरा हो जाने के बाद आपको इस पेड़ को उठा करके किसी भी सफेद रंग की गाय अगर आपको मिल जाती है तो सफेद रंग की गाय को, अन्यथा किसी भी गाय को आप इस पेड़ को खिला दीजिए। गाय को खिला देने के बाद अपने घर वापस आकर आपको जितना हो सके चलते फिरते उठते बैठते आपको इस मंत्र का जाप करते रहना है। ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः, ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः, ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः। इस मंत्र का जितना हो सके आपको जाप करते रहना है। जितना ज्यादा आप इस मंत्र का जाप करेंगे, इन शब्दों का उच्चारण करेंगे, उतना ही शक्तिशाली रूप से होकर आपकी ओर धन खींचने लगेगा। बस ये उपाय तो आपको एक बार करना है, लेकिन इस मंत्र को आपको ज्यादा से ज्यादा बार जपना है। इस उपाय को भी अगर जितना बार करेंगे, जैसे इस हफ्ते में आपने एक बार कर लिया, अब अगले हफ्ते एक बार और कर लीजिए, इसी प्रकार से करते जाएंगे, ये मंत्र और भी ज्यादा शक्तिशाली होता जाएगा। बस ये छोटा सा उपाय करने के बाद ही आप देखेंगे कि आपकी किस्मत कैसे चमकने लगती है। आपकी ओर धन इस प्रकार आकर्षित होगा कि जैसे आपको लगेगा कि आपके घर में स्थायी रूप से माता लक्ष्मी वास कर रही है। बस आपको सोते बैठते उठते जागते चलते फिरते आपको इस मंत्र का जाप करते रहना है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव, जय बजरंगबली।